तो हेरे विण कैसे है आप सब लोग मैसव तुशार एंड आज इस विडियो में बात करेंगे आपकी ब्रीच प्रेजेंटीशन के बारे में देखेंगे क्या होता है इसके कितने टाइप्स होते हैैं डीयोशिस कैसे करते हैं क्याकै क्या क्य然 से कॉसे होते हैं ताकि जब आप exam में लिखें उसे तो और exam से पहले आपको revision करना हूँ तो काफी easy हो जाए आपके लिए तो जो हमारी सारे notes हैं आपको हमारी telegram channel में मिल जाएंगे जिसका नाम भी तुशनौटी हैं तो वहां से भी आप जाके search कर सकते हैं आपको यह सारे notes वहां मिल जाएंगे उसका link नीचे description में भी मिल जाएगा आपको बाकी वीडियो आने में मुझे पता है काफी late हो गई है तो काफी सारे है topics जो pending पड़े वे तो सबको कोचिश करूंगा जली जली करूं जो वीडियो उसकी frequency है उसे मैं बढ़ा पाऊं ताकि आपके पास भी अच्छा से अच्छा content आ सके और आप exam में अच्छे से लिख सकें तो मैं आपने site से पूरा try करता हूं आप भी यहार channel अगर नए हो तो subscribe जरूर से कर लेना and videos को like and share भी कर देना अपने friends के साथ चलो start करते हैं तो सबसे पहले presentation यह हमने पहले ही भी पड़ा तर्म presentation जब हम लोग fetal parameters पर रहे थे जिसमें हमने lie देखा था denominator क्या होता है present presenting part क्या है attitude क्या है सब कुछ अच्छे से cover के था उसमें भी हमने तो अगर अपने वीडियो नहीं देखे तो जबर से check out कर लेना नीचे link में आपको description मिल जाएगा उसका तो वहाँ पे हमने क्या presentation होता क्या है तो अगर simple भाषा में बोलें कि presentation क्या होता है उसका मतलब होता है कि it refers to the part of the fetus body that lead to the way out through the birth canal मतलब बेबी का कौन सा वाला part है जो birth canal से पहले निकलेगा ठीके कौन सा part पहले engage हो रहा है तो उसको presentation बोलते है and उसी का जो types होते हैं उसके तीन types थे सिफैलिक आपक आपनाइब हमारे babies हैं आपे हमें help करेंगे हमें समझाने में concept तो इस बेबी ने लिया अब इस बेबी में जो normally होता है वो क्या होता है सिफैलिक होता है तो सेफैलिक कंडिशन में क्या हुता है कि आपका जो head वाला पॉल है यह नीची के तरफ होता है तो इस में presentation कैसा होग लेकिन अगर यह बेबी उल्टा हो जाए मतब दिखने में सीता है लेकिन अगर उसके फीट या उसके बटॉक्स पहले आ रहे हैं तो इस विल बी कॉल्ड एज ब्रीच प्रेजेंटेशन जिसके बारे में आज पढ़ने वाले हैं ठीक है और एक और होते हैं कंपाउंड वाला जिसमें क्या होता है कि उसमें आपके जो हेड है शोल्डर है यह एक साथ आता है कुछ इस वे में आता है बेबी तो वह बहुत ही रहर होता है ठीक है तो इसको कभी बाद में पढ़ेंगे फिर आज हम पढ़ने वाले हैं आपकी ब्रीच प्रेजेंटेशन को ठीक है तो प् है आपका frank और extended breech ठीक है आपको दिख रहा है यह पर क्या है आपका frank और extended breech and this is the most common one इसमें क्या होदा है कि baby's buttocks are aimed at the birth canal with legs extended straight up in front of the body feet near the head any 50 to 70 percent होता है ठीक है तो यह क्या बोल रहा है इसमें हम जो हमारे three babies है उसमें से जो सबसा पहला baby है this one इसमें क्या बोल रहा है एक तो baby के जो बटॉक्स है ठीक है बटॉक्स है यह क्या है aimed at the birth canal के यहाँ पर है उसके बाद क्या है इसके जो legs है these are extended towards the head ठीक है अगो दिख पा रहा होगा and इसके जो feet है वो कैसे है face के pass है मतलब इसके head के pass है तो यह कौन सा है आपका type this is known as a frank or extended breech extended क्यों क्योंकि कि इसके legs extended है clear and यह 50 to 70 percent cases में होता है second है complete or flexed breech flexed हमें बता चल गया है मतलब उसने कुछ तो मोडा हुआ है flex किया है that is यह वाला baby इसमें हम देख पा रहे हैं कि आपके जो यह इसके जो knees है यहां से flexion हो रहा है इसमें यह लिखाया कि baby's buttocks are aimed at the birth canal again baby के जो buttocks है वो aimed कर रहे हैं आपके birth canal पे knees are bent ठीक है knees इसमें bent हो रहे हैं and feet are near the buttocks creating a sort of sitting position M's के पैर कहां पे हैं उसके buttocks के पास ही है and ऐसे लग रहा है जैसे baby बैठावा है अराम से तो यह 10-40% cases में क्या होता है यह वाली condition होते है this is known as the complete or flexed breech हमारे जो third baby है यह क्या perform करने वाला है this will be performing आपका footling or incomplete breech ठीक है आपको देखके वादा चल रहा है इसमें क्या हो रहा है one और both of the baby's feet point downward and will come out first ठीक है तो इसमें क्या है आपके feet वाला part है यह तो एक पैर होगा यह तो दोनों पैर होंगे आपके downward position में होगा and these will come out first and it is associated with higher risk इसमें काफ़ी risk होता है यह बहुत rare होता है 5-10% ठीक है तो यह है आपका कौन सा condition this is known as the footling or आपका incomplete breech ठीक है तो यह तीनों case आपने देख लिए पहला baby ऐसा था ठीक है second वाला baby कुछ इस वे में था ठीक है इसने अपने knees को flex कर रहा है and third वाला एक्दम सीधा खड़ा आवा है ठीक है तो यह तो होगा इसके types बात करें इस priority ठीक है more common in preterns baby ठीक है births since the baby has not had time to turn simple सा क्या बोल रहा है कि यह case क्यों होता है इस भी आवला रहता है कि जब बेवी प्रीटर्म होता है में तब टाइम से पहले 37 वीक से पहले उसमें क्यों होता है कि बाद में वालन होके ऐसा हो जाता है लेकिन जब उसको पहले ही बेबि को में deliver कर देंगे बेबि पहले ही deliver हो जा रहा है तो इसको time नहीं मिला turn होने का तो यह पहला condition है मतलब कॉस है इसका सेकेन मुल्टिपल प्रेग्नेंसी अगर आप देखो यह सोचो कि यह दो बेबीज है यहां ठीक है अब यह दोनों बेबीज एक साथ अगर हो रहे हैं तो इनको कहां जगा मिलीगी टर्न होने का नहीं हो पाएंगे ना टर्न इसलिए मुल्टिपल प्रेग हो यह दो तो यह आपका भी प्रेजनेंट इशन में लीड कर सकता है यह दो फेटल अभ नवलीकी सिऊ Tonight इस बेबी का अगर हैड में आपका है तो इसमें प्लासेंटर प्रीविया और अगर प्लासेंटर का जो पोजीशन है वह एकदम लोवर पोल पे है एकदम जा उसके माउथ पे है तो क्या हो सकता है उसके प्लासेंटर क्यूसिशन हो सकता है ब्रीक पेसंटरेशन का अम्योट सब्सकोज अगर ज्यादा हो जाए यह तो इसमें यह जय ज्यादा उसकता है एग영 तो यह तो होग है इसके six causes, आप बात करेंगे हम इसको diagnose कैसे करेंगे, मैं पता करेंगे कि बीबी सीधे आ रहे हैं, उल्टे आ रहे हैं, तो सबसे पहले आप clinical examination करेंगे, जिसमें आप क्या करेंगे, palpation करेंगे, ठीक है, palpation करेंगे and by performing leopold's maneuver, ठीक है, कैसे leopold's maneuver हमने इस इसे भी video separately बना चुके हैं, अपके leopold maneuvers या उसको fetal grip भी बो सकते हैं, तो उस पर भी आपको link नीचे description मिल जाएगा, काफी easy है, practical way में समझा रहा है मैंने, तो आप ज़रुसे उसे check out कर सकते हैं, ठीक है, तो second क्या है, हम ultrasound कर सकते हैं, ठीक है, more अच्छा way है, it confirms the type of breech presentation, ठीक है, हमें बता सकते हैं कि कौन सा अलब breech presentation है, position क्या है placenta का, ठीक है, and कोई anomalies तो नहीं है, यह सब कुछ हम इससे देख सकते हैं, with the help of ultrasound, and last है आपका pelvic examination, that is, it helps to identify a breech position by feeling the buttocks or feet instead of the head, simple सा आप pelvic का examination करेंगे, तो आपका पता चल जाएगा, कि वहाँ पर head है, एक गलगल स आपको circular, थोड़ा hard feel होगा, तो that is, आपका head है, वहाँ पर, लेकिन इसके अलावा, आपको कुछ भी अलग feel हो रहा है, तो it can be a case of breech presentation, ठीक है, तो यह इसका diagnosis हो गया, last इसका हम देखते हैं, second last, इसका management देख लेते हैं, कि अगर baby हो रहा है, breech presentation में हमें पता चल गया, हमन procedure attempted at around 37 weeks to turn the baby to a head down position, इसमें क्या होता है कि हम बेबी ऐसा है, सीधा है, हमें पता चल गया, हमने diagnosis कर लिया, कि बेबी ऐसा आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, एक procedure होता है, जिसके help से हम बेबी को बाहर से turn कर लेते हैं, धीरे-धीरे, ठीक है, ताकि वह अपके normal position में आ जाए, त तो यह क्या हो गया procedure that is known as the external cephalic version, next आपका vaginal breach delivery, तो simple सी बात है कि it can be considered, आप चाहरें कि बेबी ऐसा ही है, और एकदम normal delivery हो, पर इसमें क्या होता है कि दो condition होनी चाहिए, इसमें या तो baby frank position में हो, जैसे यह है, अगर यह position है, फिर तो हम कर सकते है vaginal delivery, अगर यह दो case है, या आपका incomplete footling breach, इस case में तो हम vaginal delivery नहीं करा सकते है, लेकिन अगर हाँ, ऐसा case है, तो इसमें कर सकते है एक बार के लिए, बेबी ज्यादा बढ़ाना हो, ठीक है, इस नौट तू लाज, अगर जो healthcare provider जो कर रहा रहा है यह आपकी delivery, वो काफी experience होना चाहिए, ठीक है, तब हम ज पॉटलिंग और complete breach presentation, it reduces the risk of trauma to the baby and complications like cord prolapse, ठीक है, तो सबसे easy method है कि आप directly season section के लिए जाए, और आपकी जो भी यह अपके जो दिक्कत है आएंगी, यह सब नहीं आएंगी, उसमें, clear, इसके बाद भी कुछ complications हो सकते हैं, इसमें, क्या-क्या हो सकते हैं, तो आपका सबसे बह बाद है कि भाईया, क्योंकि अगर बेबी इसमें में आ रहा है, ठीक है, इसमें लिखा भी है कि it's more common in footling breach presentation, तो क्या हो सकता है कि इसमें cord के prolapse होने के बहुत chances जो जाएं, ठीक है, क्योंकि पहल के तरफ से आ रहा है, ठीक है, तो यह बहुत dangerous हो सकता है, second कोई birth injuries हो सकती है, क्योंकि unusual way है, तो इसमें आपके बेबी के fracture हो सकता है, या उसके कोई joints के dislocation हो सकते हैं, ठीक है, यह तो यह सब चीज़ें हो सकती है, इसमें, hypoxia हो सकता है, क्योंकि umbilical cord वही है, हम जो पहले बात करें, क्योंकि umbilical cord अगर उसमें compression आ जाता है, ठीक हो दब जाता है, तो क् babies होते हैं, वो pre-mature होते हैं, pre-term वाले होते हैं, तभी यह breach presentation होती है, तो यह था पूरा आपका breach presentation के पर वीडियो, जिसमें हमने सारा कुछ कवर के हैं, इसमें types, diagnosis, causes, management, complications, and यह आपके notes हैं, आपके, यह आपको telegram channel पर मिल जाएंगे, वहासे आप download करके इसको याद कर सकते हैं, बाकी तो अगर कोई doubt है, तो नीचे comment section में जो उसे पूछ सकते हैं, वीड़ापो कैसे लगी, and आपको हमारेकर efforts अच्छे लगे, यह 3 babies बहुत बड़ी मुश्किल से बनाएं मैंने, तो अगर आपको यह 3 babies भी अच्छे लगे तो यार वीडियो को like कर देना, अपने friends क या share कर देना, and channel को ज़रूर से subscribe कर देना, तो मिलते हैं next video में, till then take care, bye bye